Hello and welcome दोस्तों, मैं अंश और आपके अपने यूट्यूब चैनल Always study में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज है 21 जून और आज 21 जून है, इसके हम लोग आज करंट अफेयर देखने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को जोर से सब्सक्राइब करिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आता है, इस वीडियो पर कमेंट कीजिए आपको वीडियो कैसा लगा, साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और दोस्तों अगर आपने आप चैनल पर हमारे नए हैं, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको नॉलेजेबल पोस्ट और अच्छे अच्छे पोस्ट मिलते रहते हैं। साथ ही दोस्तों अगर आप हमारे teligram चैनल में ज्वाइन नहीं हैं तो उनकी उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उसमें ज्वाइन हो जाइएगा, आपको वहाँ पे जो है महत्वपूर्ण प्रश्न वहाँ भी मिल जाएंगे। तो चलते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस कंपनी ने अपोलो म्यूनिख हेल्थ इंश्योरेंस में बहुमत हिस्सेदारी खरीद ली है? तो है एच डी एफ सी। ठीक है, गिरवी पर कर्ज देने वाले कंपनी एच डी एफ सी ने हाल ही में अपोलो म्यूनिख हेल्थ इंश्योरेंस में एक हज़ार तीन सौ सैंतालीस करोड़ रुपए में हिस्सेदारी खरीद ली है। खरीदी गई कंपनी का विलयक वह अपनी सहायक इकाई H D F C Ergo general insurance में करेगी। हम लोग अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। N C I R T के द्वारा आयोजित तीन दिवसीय योग ओलंपियाड में कितने राज्यों के पाँच सौ सड़सठ छात्रों ने हिस्सा लिया है? तो वह है तैंतीस राज्यों ने जो है, ठीक है, तैंतीस राज्यों ने। तो इसका देखते हैं विस्तार। राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के द्वारा नई दिल्ली में आयोजित तीन दिवसीय योग ओलंपियाड में तैंतीस राज्यों के पाँच सौ सड़सठ छात्रों ने हिस्सा लिया है। यूनेस्को के प्रतिनिधि एरिक फाल्ट ने नई दिल्ली में योग ओलंपियाड का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट हम लोग अपना देखते हैं 21 जून को यानी कि आज के दिन विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 21 जून को विश्व संगीत दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट हम लोग अपना जो है इसके थोड़ा विस्तार देखते हैं। 21 जून को विश्व भर में विश्व संगीत दिवस मनाया जाता है। संगीत की विभिन्न खूबियों की वजह से ही विश्व में संगीत के नाम यह एक दिन होता है। नेक्स्ट हम लोग अपना देखते हैं Q S world university ranking 2020 में एम आई सी टी ने कौन से वर्ष भी पहला स्थान हासिल किया? तो वह है ग्यारहवें वर्ष भी, ठीक है। Q, Q S वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2020 में एमआईटी ने आठ वर्ष, आठ वर्षवें वर्ष भी पहला स्थान हासिल किया, लेकिन अब की बार भारत का आईआईटी बॉम्बे इस रैंकिंग में पहला स्थान हासिल करने वाला तकनीकी संस्थान बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वर्ल्ड कप में पाकिस्तानी टीम के खराब प्रदर्शन के बीच किसने क्रिकेट कमेटी के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया? तो उनका नाम है मोहसिन खान, ठीक है। वर्ल्ड कप में पाकिस्तानी टीम के खराब प्रदर्शन के बीच मोहसिन खान ने पीसीबी क्रिकेट कमेटी के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया। अब मोहसिन खान की जगह वसीम खान को अध्यक्ष बनाया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, 21 जून को जो है कौन सा अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है? तो 21 जून को यानी कि आज के ही दिन अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। इस दिन आपको योगा करना चाहिए, ठीक है। इस दिन एक दिन क्या आपको हर रोज़ योगा करना चाहिए जिससे आपका शरीर स्वस्थ रहता है। नेक्स्ट अब अपने इसको थोड़ा विस्तार देखते हैं। 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। यह दिन वर्ष का सबसे लंबा दिन होता है और योग भी मनुष्य को दीर्घ जीवन प्रदान करता है। योग दिवस पहली बार 21 जून 2015 को मनाया गया था। नेक्स्ट हम लोग अपना क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत और चीन के बाद ओयो ने किस देश में 30 करोड़ डॉलर का निवेश करने की घोषणा की? तो वो है अमेरिका, ठीक है। भारत और चीन के बाद ओयो रूस ने अमेरिका के अमेरिका में जो है वो 30 करोड़ डॉलर का निवेश करने की घोषणा की है। एक रिपोर्ट के मुताबिक ओयो निवेश करने वाले पैसों का उपयोग प्रौद्योगिकी, डिजाइन और ऑपरेटिंग टीमों के निर्माण व प्रॉपर्टीज के रिनोवेशन के लिए करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्ल्ड कप 2019 में कौन सा खिलाड़ी छः अलग अलग देशों के खिलाफ 150 रन से ज़्यादा की रन की निजी पारी खेलने वाला पहला खिलाड़ी बन गया? तो उनका नाम है डेविड वार्नर, ठीक है। वर्ल्ड कप 2019 में ऑस्ट्रेलिया के वर्ल्ड कप 2019 के मैच में एक सौ की एक रनों की पारी खेली। इस पारी के साथ ही डेविड वार्नर छः अलग अलग देशों के खिलाफ 150 रन से ज़्यादा की निजी पारी खेलने वाला खिलाड़ी बन गया। अब हम लोग अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। टी ट्वेंटी महिला क्रिकेट में किस देश की टीम सबसे कम यानी कि छः रन के स्कोर पर आउट हो गई? तो वो है माली महिला क्रिकेट टीम, ठीक है। टी ट्वेंटी महिला क्रिकेट में माली क्रिकेट माली महिला क्रिकेट टीम जो थी वो छः रनों पर ही आउट हो गई। विस्तार देखते हैं।
टी ट्वेंटी महिला क्रिकेट में माली महिला क्रिकेट टीम सबसे कम छः रनों के स्कोर पर आउट हो गई। टीम के सिर्फ एक बल्लेबाज ने स्कोर बनाया और बाकी नौ खिलाड़ी खाता खोले बिना ही आउट हो गए। नेक्स्ट हम लोग अपना देखते हैं, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग हाल ही में चौदह वर्ष में किस देश की यात्रा पर जाने वाले पहले चीनी राष्ट्रपति बन गए? तो वो है उत्तर कोरिया। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग हाल ही में चौदह वर्ष में उत्तर कोरिया की यात्रा पर जाने वाले पहले चीनी राष्ट्रपति बन गए। उनकी इस यात्रा के दौरान पत्नी पेंग लियुआन और विदेश मंत्री वांग यी भी शामिल हैं। वे यात्रा के दौरान परमाणु कार्यक्रम को भी खत्म करने पर चर्चा करेंगे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, निम्न में से किस देश की शहर की एक अदालत ने स्पर्म डोनेट करने वाले व्यक्ति को ही 11 वर्षीय बच्ची का असली पिता घोषित कर दिया? तो वो है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की सिडनी शहर की एक अदालत ने स्पर्म डोनेट करने वाले व्यक्ति को ही 11 वर्षीय बच्ची का अच्छी असली जो है पिता घोषित कर दिया। स्पर्म डोनेट करने वाले व्यक्ति को वे सभी अधिकार होंगे जिनसे वह बच्चे का भविष्य तय कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बारहवां क्वेश्चन हमारा है, आर्टिस्टिक प्राइड डे किस दिन मनाया जाता है? तो अट्ठारह जून को। अठारह जून को आर्टिस्टिक प्राइड डे मनाया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, फिलीपीन में भारत के अगले राजदूत जिसे नियुक्त किया गया तो उनका नाम है शंभू एस कुमारन। शंभू एस कुमारन को फिलीपींस में भारत के अगले राजदूत नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में नासा ने पहली बार जिस महिला को स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम का प्रमुख नियुक्त किया तो उनका नाम है कैथी ल्यूडर्स। हाल ही में नासा ने पहली बार कैथी ल्यूडर्स नामक महिला को स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम का अध्यक्ष, प्रमुख अध्यक्ष नियुक्त किया है या प्रमुख नियुक्त किया है। नेक्स्ट है, विश्व प्रतिस्पर्धात्मक दिवस यानी कि विश्व जो है प्रतिस्पर्धात्मक सूचांक डब्ल्यू सी आई रैंकिंग में जिस देश को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ तो वो है सिंगापुर। जो सिंगापुर देश है उसको विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचांक रैंकिंग में जो है बहुत अच्छा शीर्ष यानी कि स्थान प्राप्त हुआ है। लास्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, हाल ही में वेस्ट पॉइंट की प्रतिष्ठित अमेरिकी सैन्य अकादमी ने स्नातक की उपाधि पाने वाली सिख महिला बनकर इतिहास रची, तो उनका नाम है अनमोल नारंग। ठीक है, इसको मैंने आपको पहले भी बताया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, इस वीडियो में आप जान लीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये जो है करंट अफेयर पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वहाँ करंट अफेयर पसंद आता है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि आपको प्रतिदिन सुबह जो है पाँच बजे से ही करंट अफेयर उपलब्ध हो जाता है। मिलते हैं अगली वीडियो में, thanks for watching.